नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sanyasi GK चैनल पर। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो दोस्तों, पांच पक्षी ऐसे होते हैं जो घर में आ जाने पर परिवार को पूरी तरह से बर्बाद कर सकते हैं। यहाँ तक कि गर्भवती महिला के लिए भी ये अच्छा नहीं माना जाता। दोस्तों, ये पांच पक्षी गलती से भी आपके घर में नहीं आने चाहिए, नहीं तो अंजाम बुरा हो सकता है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि इन पांच पक्षियों का घर में होना बहुत ही अशुभ होता है। मेरे साथियों, आपको बता दें, हालांकि ये अंधविश्वास है या नहीं यह नहीं जानते, लेकिन प्राचीन काल से ही लोग इस परंपरा और स्थानिक लोगों की मान्यताओं पर आधारित इन बातों को आज भी सही मानते हैं। तो ऐसे में चलिए जानते हैं वो पांच पक्षी कौन से होते हैं जो घर में आ जाने पर पूरा घर ही कंगाल बना देते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, नंबर एक पर है कि पौराणिक मान्यताओं के अनुसार घर के अंदर अगर चमगादड़ घुस जाए तो उस घर में बीमारियां, मौत और बर्बादी अपना बसेरा बना लेती हैं। वहीं कई लोगों का मानना है कि घर में चमगादड़ का बसेरा होने से परिवार टूट कर बिखर सकता है और छा जाती है उस घर में मनहूसियत। अब नंबर दो पर है कौवे का बार बार घर में आना या घोंसला बनाना अच्छा नहीं माना जाता। वही सपनों में कौवों का आना कई तरह के संकेत दे सकता है, जैसे सपनों में कौवों की आवाज सुनाई देना या घर में बैठते देखना कहीं से समाचार आने का संदेश है। अब नंबर तीन पर है दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि टिटिहरी जिस दिन पैर पर या किसी के घर में अचानक से रहने लगे तो कहीं से भूकंप आने का संकेत प्राप्त हो सकता है, क्योंकि ये पक्षी हमेशा जमीन पर ही रहते हैं और जमीन पर ही अपने अंडे देते हैं। इनका घर में अचानक बैठना अच्छा संकेत नहीं होता। अब नंबर चार, दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि यदि आपके घर में कबूतर या छोटी-छोटी चिड़ियों ने घोंसला बना दिया है तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये उस घर में माता लक्ष्मी होने का सबूत है। ऐसे घर में कभी परेशानी नहीं आती, बल्कि खुशियों का तांता लगा रहता है। दोस्तों, अब बात करते हैं नंबर पांच की, उल्लू का आना। दोस्तों, अगर आपके घर में बार-बार उल्लू चला आता है और बार-बार एक ही दिशा में चिल्लाता रहता है तो ये बहुत ही अशुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि एक दो बार घर में उल्लू आने पर घर में खुशियां आती है और उनका बार-बार घर में आ जाना बर्बादी का लक्षण है। तो मेरे साथियों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हर हर महादेव दोस्तों।